प्वित्तर पावण हजूरी विच्च सज बैठी प्वित्तर आत्मा सत संगत सुरूप गुरू प्यारे खालसा जीओ वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते महापुर्खा ने जो हुकम कीता है उस हुकम दी पालना कर देया कोज गुर्मत विचारां कोज विचारां सत गुरु कलगीतार पिता महराज उन्ना दे जीवन आलस बंद रखन लई सद्धा गुरु महराज नाल प्यार बढ़े आ रवे उन्ना दे जीवन ते आस विचारां कोज विचारां आप जी दे नालसा जीएं करंदा जतन करांगे सबतों पहली गल जदों असी गुरू गोबन सिंग जी महराज नानक सच्चे पाथ्षा महराज जी दि दसमी जोत गुरू गोबन सिंग महराज जी नू दसा जोता विच्चों जेडी दसमी जोत है गुरू गोबन सिंग महराज जी दि उस जोत नू सबतों वद नामादे नाल सिजाद करते हैं एक भी नाल लेलिये ताँ ओदी व्याख्या करंदी लोडनी पहिंदी के आपां कहड़े गुरू जी दी गल कर रहे हैं कोई प्यार ना कहेगा मेरा कलगिया वाला सत्गुरू एद्नी गल कहेदो ते समझा उनदी लोडनी पहिंदी भी केड़े गुरू जी दी गल कर रहे हैं पाज्यावाला सत्गुरू निलेदा सहस्वार सत्गुरू अमर्त दे दाते सत्गुरू पंत दे वाल्ली सत्गुरू पुत्रां दे दन्नी सत्गुरू स्वर्वंस दन्नी सत्गुरु किन्ने ना जेडे असी अपनी जादे विच सैस बा जेडे ने वो सली जादे विच वस्चे होए ने इस तो बिना पाई नंदलाल जी ने ता बहुत सारे नाम जेडे ने उन्ना दा गरंथ है वो दे विच सत्गुरु जी दे वर्नन की तेहन नास रोमन सूर एज दीमन जूर किन्ने ना अपाँ उन्ना नामा दा कीर्तन आम रागी सिंगा दे कोलो सुन देहां मैं संखेब रूप दे विच्च तेन गल्ला बारे तोहडे नाल गुरु महराजी दे जीवन बारे विचार संजे करने हन पहली विचार उन्ना दी जो आत्म कथा है विचित्तर नाट की उदे बारे संखेब रूप विच्च दूसरे विचार पो सुदी सत्वी बारे संखेब रूप दे विच्च ते संखेब रूप दे विच्च उन्ना दे जीवन विच्चो दो तेन जेडियां चलका हन उ मैं आप जी ने दाल सांजियां करनी हन एक है के मैं परफेशनल परचारक नहीं है जेड़े परचारक उन्देने बहुत सार यह पंगतियां जाद करके रख देने पढ़नदा सत गुरांदी मेहर दे नाल थोड़ा जा चुका है जदोंवी कोई स्वाब बनदा है ते सत गुरांदे अलाही जीवन दे जेड़े दिदार ने वगवग गरंधां दे विच्चो वगवग पुस्टकां दे विच्चो करनदा जतन कर दे रही दा है आसा जीदी वार कहन दे के जिदो गुरु नानक साहब जीदे वेले गाई जान दी सी ता वो पौडियां दी ही वार गाई जान दी सी उस तो बादा होते विच्च स्लोक जेड़े सी वो अंकत कीते गए ते जेड़ी वार दी पौड़ी है पहली वो है आपी ने आप साजियो आपी ने रचियो नाओ दोई कुदरत साजिय कर आसन डिठो चाओ आपी ने आप साजियो प्रमेशर ने आपने तो आप सारी स्रिष्टी साजियो आपी ने रचियो नाओ फिर गुरु महराज गुरु नानक साब सच्चे पाच्छा केंदे ने दोई कुदरत साजिय है कि प्रमेशर ने आपने तो बीड़े एक होर कुदरत साजिय दिती जिन्नु किसे ने माया किया है ओ जड़ी कुदरत साज़ी है दूसरी जीदे विचसारा जीवन है ओस कुदरत दे जेड़े असल दे विचस्च दो चीज जानेए एक ओदे विच टाइम है, एक स्पेस है दूसरी कुदरत सारी जेडी है, वो इनना दो चीज़ां दा समेल है केडियां दा एक टाइम, दूसरी स्पेस, एक समा है दूसरा है एस आरा ब्रहमंड एस ब्रहमंड दे विच की की ओंदा है एब्रहमंड के दो साजया, टाइम दी शुरुआत कदो होई इस बारे सत्गुरा ने लिखिया है थेतवारना जोगी जाने, रोतमा होना कोई जदसी पढ़ दे हां जप ते पहला शब्द की पढ़ दे हां आद सच जिदो प्रमेशर आद होया ओदो टाइम दी शुरुआत होगी आद फिर की होया? आद समा पाके जुगां वेच बदल गया समा पाके की होया? जुगां वेच बदल गया जिननों असी कहनने है? जुगाद सच फिर हैपी सच हैपी सच की है जेडियों लगा तारता चल रही है फिर गुरु महराजी कहने नानक होसी पी सच जिदो ये सारा कोजी खतम हो जाएगा फिर आद तों जेडि पहला वाली वस्था है वो बन जाएगी जिदो सच गुरु सचे पाच्छा ने ये दुजी कुदरत साजी वो देविच की सच गुरा ने क्या पहली पौडी चे कार आसन डिठो चाओ के सच गुरु सचे पाच्छा ने आसन कीता इस कुदरत विच आपने आपनु समोया जिदो परमेशर कुदरत देविच आया जिदो परमेशर है सरीर्दा रूप ता आरके जा किसे नूँ उसने अपनी बढ़ियाई दिती अपना नवाजिया ता परमेशर जेडा सीगा ओवी काल देविच आ गया जे में बचित्तर नाटक देविच आम राकी शब्द सनौन के पई जीत मेरी अगला संटेंस है किरपा काल काल दा मतलब जेडा ओ परमेशर जेडा इस समय दे विच विच रहा है ओदी किरपा दे नाल ए जेडा जुद है ए असी जित्या है पंगाणी अला जुद है अकाल नहीं है एक थांते बहुत वरी शब्द आया है एक कुछ थांते आया है खालसा अकाल पुर्ख की फौज ते बहुत थांते शब्द आया है खालसा काल पुर्ख की फौज जित्थे अकाल पुर्खाया है ओ वाच कहेगा काल पुर्खदा ही क्योंके सत्गुरा ने आप अपनी बाणी विच ते शिरी गुरु ग्रंसा महराजे दी बाणी विच दस्या है रूपना रेखना रंग किछ त्रिहों कोन ते जिदो ओदा कोई रूप भी नहीं है तक ओदी फौज के में होएगी फौज कीदी है जिदो परमेशर है समेंदे विच आके